हम्म, चलिए देखते हैं अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 12 को। क्वेश्चन नंबर 12 को सबसे पहले रीड कर लेते हैं, उसको समझते हैं और उसके डायग्राम को बनाते हैं, फिर डायग्राम समझेंगे, फिर आगे क्या करना है वहाँ पे देखेंगे। ये क्वेश्चन है इजी लेकिन थोड़ा सा लेंदी है, तो टाइम लगेगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में, ठीक है। अब ध्यान से समझते जाइए कि क्वेश्चन क्या है। उसके बाद ये जो डायग्राम मैंने यहाँ पे बनाया है उसको मैं पूरा एक्सप्लेन करूँगा कि ये डायग्राम बनेगा कैसे और हम सॉल्व कैसे करेंगे, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन है क्या? क्वेश्चन नंबर 12 है, और triangle A B C is drawn to circumscribe a circle. मतलब एक ट्रायंगल ए बी सी है, उसके अंदर एक सर्कल बना हुआ है of radius 4 centimeter such that the segment BD and DC into which BC is divided by the point of the contact D are of length 8 centimeter and 6 centimeter respectively. यहाँ पे डायग्राम देखते जाइए, बुक के बगल में जो डायग्राम बना हुआ है कि जो BC जो साइड है उसको दो पार्ट में बांट दिया गया है, एक है 6 सेंटीमीटर और एक है 8 सेंटीमीटर, ठीक है। Find the side A B and A C. आपको क्या फाइंड करना है? ए बी और ए सी का वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है। क्वेश्चन में क्या गिवन है आपके पास? ए बी सी बना हुआ है, जिसमें से मान लीजिए आपको बी सी गिवन है और आपको फाइंड क्या करना है यहाँ पे, ए बी और ए सी फाइंड करना है। यहाँ पे बस थोड़ा सा डायग्राम में मेरा मिस्टेक हो गया है, अभी ज़्यादा नहीं है। यहाँ पे बी के जगह पे मैंने सी कर दिया और सी के जगह पे मैंने बी कर दिया है, ठीक है। तो आप इसको करेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे बी कर लीजिएगा और यहाँ पे सी कर लीजिएगा। बाकी सॉल्यूशन में कोई दिक्कत वाली बात होगी नहीं, ठीक है। सॉल्यूशन जैसा था वैसा ही रहेगा, बस पॉइंट पे आप ध्यान दे दीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ पे इसको बी ले लीजिएगा और यहाँ पे ये सी हो जाएगा, ठीक है। बस थोड़ा सा वहाँ पे मिस्टेक हो गया था, उसको सुधार लीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं डायग्राम बत-, बनाता हूँ और उसको एक्सप्लेन करता हूँ कि डायग्राम बनेगा कैसे, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा कि डायग्राम बनेगा कैसे, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले तो ये ट्रायंगल ये है गिवन हमारे पास क्वेश्चन में, ए और यहाँ पे है बी, यहाँ पे है सी, ठीक है। इसके अंदर एक सर्कल है, सर्कल का सेंटर है, यहाँ पे ओ है, फिर यहाँ से एक पॉइंट ऑफ कांटेक्ट लिया गया है डी, ठीक है। क्या लिया गया है? डी। सी से डी का डिस्टेंस है 6 सेंटीमीटर और बी से डी का डिस्टेंस है 8 सेंटीमीटर, ठीक है। आपको फाइंड करने के लिए क्या बोला गया है? ए बी फाइंड करिए और ए सी फाइंड करिए, ठीक है। तीन साइड हैं, ए बी, बी सी, सी और ए सी, ठीक है। उसमें से बी से सी ये वैल्यू पता है आपको, आपको ए बी निकालना है और यहाँ से ए सी निकालना है, ठीक है। तो चलिए, तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा कि ये पॉइंट जो सी है यहाँ से दो टेंजेंट निकल रहे हैं, ठीक है, ये तीन, ये स, ये जो सर्कल है वो ट्रायंगल को तीन जगह पे टच कर रहा है, एक डी, इसको ले लीजिए ई और इस वाले को ले लीजिए एफ। ठीक है, तो हो गया तीन पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट हो गया। सी से दो टेंजेंट निकलेगा, एक सिक्स और यहाँ पे ये, तो आपको पता है कि एक पॉइंट से अगर दो टेंजेंट निकलता है तो दोनों का लेंथ सेम होता है। अगर ये सिक्स है तो ये भी क्या होगा, सिक्स ही होगा। और बी से भी दो टेंजेंट निकला, एक एट, तो ये भी कितना होना चाहिए, एट होना चाहिए। ठीक है, यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा कि करना क्या है, एक पॉइंट से दो टेंजेंट निकल रहे हैं। वैसे ही यहाँ पे देखिए पॉइंट ए है, अब ए से भी दो टेंजेंट निकल रहे होंगे, तो मान लीजिए ये एक्स है तो ये वाला पार्ट भी क्या होगा, एक्स होगा। ठीक है, तो अल्टीमेटली आपको एक्स का वैल्यू फाइंड करना है। एक्स का वैल्यू निकल गया तो ए बी कैसे निकालेंगे, तो ए बी निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, एट प्लस एक्स कर देंगे तो ए बी निकल जाएगा। और यहाँ पे ए सी निकालने के लिए सिक्स प्लस एक्स कर देंगे तो ए सी निकल जाएगा हमारा। ठीक है, तो I hope कि आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा कि डायग्राम कैसे बन रहा है। ठीक है, अब मैं आपको आगे एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि आगे और क्या करना है आपको यहाँ पे। ठीक है, तो फिर से उस ट्रायंगल को ले लीजिए कि ट्रायंगल था हमारा, ये सर्कल था, सॉरी फिर से बना दे रहा हूँ मैं। ठीक है, ये सर्कल है, नेमिंग कर दे रहा हूँ ए बी सी, ये इस वाले पॉइंट को डी, यहाँ पे ई ले लीजिए और यहाँ पे एफ ले लीजिए। ठीक है, ये आपका सेंटर, सेंटर। अब क्या करिए, जितने भी पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है सभी को सेंटर से मिला दीजिए। ठीक है, तो ये ई को मिला दीजिए और एफ को मिला दीजिए। ठीक है, तो ट्रायंगल कैसा बना हमारा, ये ट्रायंगल तीन पार्ट में बट गया। ठीक है, कितने पार्ट में बट गया, तीन पार्ट में हमारा ये बट जा रहा है। ठीक है, तीन पार्ट में कैसे बांटना है आपको, ये जो पॉइंट है उसको मिला दीजिए, जैसे जैसे मैं, मैं मिलाया हूँ वैसे मिला दीजिए। ठीक है, तो इस तरीके से ये हमारा ट्रायंगल तीन पार्ट में बट गया। ठीक है, तीन पार्ट में बट गया। मान लीजिए फर्स्ट वाला पार्ट, ये सेकंड पार्ट और ये थर्ड पार्ट, तीन पार्ट में बट चुका है। अब क्या करना है, यहाँ से आपको सॉल्व करना स्टार्ट करना है। ठीक है, देखिए अब यहाँ पे फिर से देख लीजिए एक बार और, ये है हमारा ट्रायंगल। ठीक है, ये क्या है, सर्कल, ये तीन पार्ट में ऐसे बढ़ चुका है। ठीक है, और ये क्या था हमारा पॉइंट ऑफ कांटेक्ट, मिला दिया इसको। अब ये फाइनल डायग्राम बन चुका है हमारा। अब मैं सारा चीज़ एक बार बना दे रहा हूँ, ए बी सी, यहाँ पे वैल्यू कितना था सिक्स सिक्स, यहाँ पे एट एट, यहाँ पे ये एक्स और यहाँ पे एक्स होगा। ठीक है, तो आपको ट्रायंगल का एरिया का फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो ट्रायंगल का एरिया हम लोग दो तरीके से फाइंड करते हैं। एक त-, एक तरीका है हमारे पास area equal to one by two base into height, एक ये तरीका है आपके पास। और दूसरा तरीका क्या है, याद करिए, हीरोन्स फार्मूला। ठीक है, कौन सा फार्मूला, हीरोन्स फार्मूला। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग दोनों फार्मूला का यूज़ करेंगे तब जा कर के ये हमारा फाइनली सॉल्व होगा। ठीक है, अब Area equal to one by two base into height कहाँ पे यूज़ करेंगे? ये जो एक एक पार्ट आपका बढ़ गया है ना अलग अलग, तो एक एक पार्ट को सॉल्व करने के लिए one by two base into height का यूज़ करेंगे और ओवरऑल निकालने के लिए हम लोग हेरॉन्स फार्मूला का यूज़ करेंगे। ठीक है, तो चलिए आई होप कि आपको डायग्राम समझ में आ गया होगा कि क्या है। अब हम लोग पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बस ये वाला थोड़ा सा सुधार लीजिएगा आप, यहाँ पे बी है और यहाँ पे सी है। ठीक है, बस सुधार लीजिएगा, बाकी सॉल्यूशन को आप ध्यान से देखते जाइए कि कैसे कैसे मैं बना रहा हूँ। ठीक है, हम्म, तो यहाँ पे देख लीजिएगा कि ये है आपका पॉइंट ओ। अब ये ट्रायंगल आप ध्यान से देखिएगा, ट्रायंगल क्या बन रहा है, ओ बी सी। तो सबसे पहले आप ट्रायंगल ओ बी सी में one by two base into height का फार्मूला लगा दीजिए। बेस कितना हो जाएगा, बेस देखिए ये नीचे वाला, ये बेस हो जाएगा हमारा सिक्स प्लस एट, कितना होगा फोर्टीन, और हाइट कितना होगा ये फोर। फोर क्या था, रेडियस दिया हुआ था, तो ये आपको पता है कि रेडियस कितना है, फोर है। ठीक है, तो यहाँ पे आप one by two base into height वाला फार्मूला यूज़ करिए, तो यहाँ पे आपको एरिया मिल जाएगा one by two into fourteen into four. Solve करेंगे कितना मिलेगा, ट्वेंटी एट सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हो गया। अब आते हैं हम लोग सेकंड वाले पार्ट पे। तो सेकंड वाला पार्ट आपका इधर है, जहाँ पे मैं बना रहा हूँ उसको ध्यान से देखिएगा, ये आपका सेकंड वाला ट्रायंगल। तो यहाँ पे भी आप one by two base into height use कर लीजिए। तो बेस कितना निकलेगा, ध्यान से देखिएगा, तो बेस कितना है, एट यहाँ पे है और यहाँ पे है एक्स। ठीक है, तो कितना हो जाएगा एट प्लस एक्स बेस होगा। हाइट, हाइट सभी केस में कितना है, फोर ही है। इसको आप सॉल्व करिए, तो सॉल्व करके सिंप्लीफाई करिएगा तो कितना मिलेगा, सिक्सटीन प्लस टू एक्स मिलेगा। दो पार्ट आपका सॉल्व हो गया। अब आते हैं हम लोग तीसरे वाले पार्ट पे। तो तीसरा वाला पार्ट ऐसा है कुछ, ठीक है, ये है तीसरा वाला पार्ट। यहाँ पे बेस बताइए कितना होगा, सिक्स प्लस एक्स, ये हो जाएगा बेस, और हाइट कितना होगा, फोर ही होगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए तीसरा वाला पार्ट को मैंने सॉल्व किया, तो बेस कितना है सिक्स प्लस एक्स और हाइट कितना है फोर, तो इसको पूरा सॉल्व करेंगे तो कितना मिलेगा, ट्वेल्व प्लस टू एक्स। ठीक है, सिंप्लीफाई करने के बाद ये तीनों पार्ट का हम लोगों ने सेपरेट सेपरेट सॉल्व कर लिया by one by two into base into height के वाले फार्मूला से। अब आपको क्या करना है, ये जो पूरा ट्रायंगल था, ये जो पूरा ट्रायंगल है ओवरऑल ट्रायंगल, अब इसका एरिया आपको निकालना है बाई हीरोन्स फार्मूला। ठीक है, तो आप इसको अच्छे से बना लीजिए। ठीक है, तो इसके साइड्स देख लीजिए कितने होंगे। अगर आप ये डायग्राम पूरा अच्छे से बनाएंगे तो आपको सभी साइड पता चल जाएगा कि साइड कितना कितना है। नीचे वाला कितना हो जाएगा फोर्टीन, इस साइड वाला हो जाएगा एट प्लस एक्स और इधर वाला हो जाएगा सिक्स प्लस एक्स। तो हीरोन्स फार्मूला आपको याद ही होगा, ए बी और सी लेते थे, तो एक को मैंने ए ले लिया, एक को बी ले लिया और एक को सी ले लिया। ठीक है, तो हीरोन्स फार्मूला निकालने के लिए सबसे पहले एस निकालते हैं। तो एस क्या होता है, A plus B plus C by two. ठीक है, तो ए का वैल्यू है फोर्टीन, बी का वैल्यू है एट प्लस एक्स और सी का वैल्यू है सिक्स प्लस एक्स। सभी को ऐड करिए, ऐड करने के बाद टू से डिवाइड करिए, सिंप्लीफाई करिए, कितना मिलेगा आपको फोर्टीन प्लस एक्स। यहाँ पे देख लीजिए सॉल्यूशन क्या है, सिंप्लीफाई करना है, सिंप्लीफाई करके एस का वैल्यू मिल गया फोर्टीन प्लस एक्स। अब हीरोन्स फार्मूला क्या था, क्लास नाइन्थ में सभी कोई पढ़े होंगे, याद ही होगा आप लोगों को।
A equal to S into S minus A into S minus B into S minus C, ठीक है। सारे वैल्यू को पुट करिए, सिंप्लीफाई करिए। सिंप्लीफाई करने के बाद आपको ऐसा कुछ मिलेगा, 14 plus x into x into six into eight, ठीक है। अब इसको हम लोग आगे सॉल्व करेंगे। आगे सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, ध्यान से देखिए। यहाँ पे x को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा 14 x plus x square, और यहाँ पे 6 और 8, इसको प्राइम फैक्टराइज करेंगे तो कुछ ऐसा मिलेगा। तो जिसका जिसका पेयर बनेगा उसको बाहर निकाल दीजिए और जिसका पेयर नहीं बनेगा उसको अंदर ही रहने दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये 2 का पेयर दो बार बन गया, उसको बाहर कर दिए और फाइनली आपको आंसर ये मिला, ठीक है। अब हम लोगों ने किया क्या, अभी तक तीन पार्ट का सेपरेट सेपरेट हम लो-, हम लोगों ने एरिया निकाला, ठीक है। तीनों पार्ट का सेपरेट सेपरेट निकाले। ये फर्स्ट पार्ट था, इधर वाले ये सेकंड पार्ट था और इधर वाले ये थर्ड पार्ट था। ये फर्स्ट, सेकंड और ये थर्ड, और ओवरऑल भी निकाल लिया। तो हम लोग ऐसा कह सकते हैं कि ओवरऑल एरिया इक्वल टू, ऐसा लिख सकते हैं कि overall area equal to area of first triangle, area of second triangle, area of third triangle कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो वैसे ही मैंने किया, ये ओवरऑल एरिया जो मिला था उसको यहाँ पे पुट कर दिया, एरिया फर्स्ट वाले ट्रायंगल का, फिर सेकंड वाले का और थर्ड वाले का, सभी को हम लोगों ने प्लस कर दिया। प्लस करने के बाद आप सॉल्व करिए, सॉल्व करते जाइए, सिंप्लीफाई करिए। देखिए यहाँ पे 56 प्लस फोर एक्स निकला है, यहाँ पे 4 कॉमन निकल जाएगा, 4 4 कैंसिल आउट हो जाएगा। उसके बाद आपको ये मिलेगा। इसके बाद क्या करेंगे आप, इसके बाद यहाँ पे ये स्क्वायर रूट है तो हटाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, दोनों साइड स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर रूट हट जाएगा। एक साइड से स्क्वायर रूट हटेगा तो दूसरे साइड स्क्वायर लग जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए three in bracket fourteen x plus x square equal to fourteen plus x का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक्स कॉमन निकाल सकते हैं हम लोग, तो एक्स को बाहर कर दिया मैंने तो अंदर बचा फोर्टीन प्लस एक्स, और ये देखिए ये फोर्टीन प्लस एक्स का स्क्वायर है तो इसको हम दो बार लिख सकते हैं, fourteen plus x into fourteen plus x. इसलिए मैंने किया क्योंकि यहाँ पे ये सिंपली कैंसिल आउट हो जाएगा, इसीलिए ऐसा किया, ठीक है। अब इसको कैंसिल आउट होने के बाद बचा क्या हमारे पास, लेफ्ट साइड बट बचा थ्री एक्स और राइट साइड बचा फोर्टीन प्लस एक्स। सॉल्व करिए, एक्स का वैल्यू कितना मिल गया, सेवन। अब एक्स का वैल्यू सेवन मिल गया तो वैसे ही आपको डायग्राम में जैसा था, जहाँ जहाँ मैंने एक्स लिया था वहाँ वहाँ क्या कर दीजिए आप, सेवन पुट कर दीजिए। देखिए सेवन सेवन, नीचे सिक्स सिक्स और ये एट था, बस एक बार ऐड कर दीजिए, आपको वैल्यू मिल जाएगा कि ए बी और ए सी का वैल्यू। बस डायग्राम यहाँ पे बनाते टाइम मैंने बी और सी थोड़ा सा इंटरचेंज कर दिया, आप उस पर थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा, बाकी वैसा कोई मिस्टेक वाली कोई बात है नहीं, ठीक है। आंसर आपको इतना ही मिलेगा, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा। है थोड़ा सा लेंदी, लेकिन है थोड़ा मतलब ईजी ही है, बस लेंदी है। चलिए तो यहाँ तक हो गया हमारा। एक क्वेश्चन और बचता है, ठीक है, उसको भी हम लोग बनाते हैं।